जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप मेरे पीछे एक इमेज देख रहे होंगे, किसी ने व्हाट्सएप पे मुझे भेजी थी। दोस्तों, हमारी सबसे बड़ी दिक्कत है कि हम एक नहीं हैं, हम बटे हुए हैं। यानी किसी का संगठन अलग है, किसी का अलग संगठन है, ऑफिसर्स का अलग संगठन है, ओआरस का अलग है, जेसीओस का अलग है। दोस्तों, अगर हम एक नज़रिए से देखें तो सब सैनिक हैं, सबने देश की सेवा करी है, चाहे दोस्तों वो ऑफिसर्स हो, चाहे वो जेसीओस हो, ओआरस हो, मतलब एक रैंक से वो दूसरी रैंक्स में निकल के गए हैं। उनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से, जहाँ तक वो पढ़े उसके हिसाब से, मतलब लेंथ ऑफ सर्विस के हिसाब से उन्होंने अलग-अलग रैंक पे काम किया। लेकिन दोस्तों, जहाँ pension की बात होती है वहाँ पे सब अलग-अलग हो जाते हैं, जहाँ पे इक्वल Msp की बात होती है वहाँ पे सब अलग-अलग हो जाते हैं, और जहाँ देश की सेवा करने की बात होती है वहाँ पे सबको एक होना चाहिए। दोस्तों, सिर्फ देश की सेवा नहीं, कोई सी भी दोस्तों सेवा हो वो, उसके लिए सबको एक साथ होना चाहिए। ऑफिसर्स को, ओआरस को, जेसीओस को, सबको एक साथ। दोस्तों, यही सबसे बड़ी समस्या है कि अभी तक एक साथ नहीं है, सब अलग-अलग है। दोस्तों, और जो ये कमेंट किया है, जिसने ये इमेज भेजी है, इसमें जो भी कुछ लिखा है दोस्तों, इससे मुझे दुख होता है कि ऐसा क्यों। दोस्तों, अगर इस तरीके की मांगें सरकार के पास जाती हैं तो दोस्तों वो पॉजिटिव वे में नहीं आता है, यानी सकारात्मक अगर हम बात कहें दोस्तों वो नहीं होती है, यानी एक गलत इंपैक्ट पड़ता है। किस पे पड़ता है? जवानों पे, ऑफिसर्स पे, यानी जितने सेना के जवान थे जिन्होंने देश की सेवा करी उन पे गलत प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कि इसमें लिखा क्या है। जो भी सैनिक जवान ऑफिसर्स के अंधभक्त हैं, एक बार जरूर पढ़े। यानी ये जो मैसेज है ये अलग-अलग बांट रहा है। किसे बांट रहा है? ऑफिसर्स को, ओआरस को, जेसीओस को। दोस्तों, ये गलत है। मैं आपको पहले भी video में समझा चुका हूं कि अगर आप सरकार के सामने अलग-अलग बांटते हैं अपनी चीजों को, तो दोस्तों सरकार आपके फेवर में कभी नहीं जाएगी। वो पहले ही देख लेगी कि यहाँ पे जो संगठन है वो अलग-अलग काम कर रहे हैं, यानी ओआरस अलग है, जेसीओस अलग है, ऑफिसर्स अलग है, तो इस बेस पर सरकार आपका काम नहीं करेगी। अगर सरकार को सुनना है आपकी बात तो दोस्तों सबको एक होना पड़ेगा, ओआरस को, जेसीओस को, ऑफिसर्स को। मेरा ऐसा मानना है। दोस्तों, अब इसमें लिखा क्या है, 2006 से लेकर 2014 की OROP 1 और 2019 की OROP 2 से पहले तक ऑफिसर्स और जवानों की pension कैसे बढ़ी। यानी दोस्तों इसमें कंपैरिजन दिखाया है, ऑफिसर्स की pension का अलग और जवान की pension का अलग। आगे क्या लिखा है, यहां पर अभी 5 साल के बाद बढ़ने वाली pension का डाटा नहीं है, बल्कि सिर्फ 7वें पे कमीशन के फॉर्मूले तक का अंतर ही दिखाया है।
देखिए भेदभाव की सीमा तोड़कर कैसे बेशर्मी दिखाई गई ऑफिसर्स द्वारा। बिल्कुल गलत है दोस्तों। सबने दोस्तों देश की सेवा करी है। अगर आप सरकार के सामने इस चीजों को लेकर जाते हो, इन चीजों को लेकर जाते हो, सबसे गलत प्रभाव पड़ता है जवान पर, ऑफिसर्स पे, जेसीओस पे। यानी दोस्तों कोई भी आम आदमी हो, कोई भी चीज दोस्तों अगर ये देखेगा तो दोस्तों वो गलत इंपैक्ट में जाती है, गलत चीज में जाती है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये समझा देता हूं ये लिखा किसने है। दोस्तों कोई कमेटी है, साबका सैनिक संघर्ष कमेटी, इनके द्वारा दोस्तों ये कैलकुलेशन समझाई है। दोस्तों इस कैलकुलेशन को मैंने समझा और मुझे लगता है ये कैलकुलेशन गलत है। अगर ये कैलकुलेशन सरकार के पास जाती है तो दोस्तों कोई सुनवाई नहीं होगी। अगर आप ये देख रहे हैं कि हम ऑफिसर्स को उल्टा सीधा कहकर या कुछ उल्टा सीधा बोलकर हम सरकार के सामने बोलें कि उनकी इतनी pension है, हमारी इतनी है, कुछ नहीं होगा दोस्तों। ये आप लिख के ले लीजिए, कुछ नहीं होगा। दोस्तों आप यहाँ पे देखिए, ये ऑफिसर्स की pension बताइए और ये जवान की pension बताइए। दोस्तों ये जो ऑफिसर्स की pension बताइए ये है लेफ्टिनेंट कर्नल, यानी उनतीस साल से ऊपर। दोस्तों इसमें लिखी है pension 2006 में चौदह छह सौ, मतलब एक ऑफिसर की pension, लेफ्टिनेंट कर्नल की pension. कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल हुआ? 2.28। Pension कितनी 2014 में? 33,225। दोस्तों सबसे पहली बात, ये जो pension लिखी है और इसका 2.28 जो करा है दोस्तों ये गलत है। OROP वन में ये pension दिखा रहे हैं 33,225। दोस्तों ये जो फिगर आई है ये आई है 2013 की। मैं जितने भी पेंशनर्स आए हैं उनकी pension में से मैक्सिमम और मिनिमम करके एवरेज लिया है, उसके अनुसार दोस्तों ये फिगर आई है। और यहां पे दिखा रहे हैं 2.28 फैक्टर। दोस्तों कोई फैक्टर इस्तेमाल नहीं हुआ है। सबसे पहले दोस्तों जो गवर्नमेंट है वो सबसे पहले आंकड़े यही रखेगी। अगर कभी कुछ आगे सुनवाई हुई तो सबसे पहले वो आंकड़े रखेगी कि ये है Ppo 2013 के, इसमें से हमने मिनिमम मैक्सिमम लेके एवरेज निकाला है। दोस्तों यहाँ पे 2.28 कोई भी फैक्टर इस्तेमाल नहीं हुआ है। 2014 की pension निकालने के लिए, OROP वन की pension निकालने के लिए 2013 का कैलेंडर ईयर यूज हुआ है, ना कि कोई फिटमेंट फैक्टर। दोस्तों pension निकालने के लिए इन्होंने यूज किया 2.81। दोस्तों ये 2.81 है ही नहीं, ये है 2.57। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, pension पर pension निकालने के लिए सबको 2.57 मिला है, बल्कि जो अलग-अलग फिटमेंट फैक्टर है वो सिर्फ पे मैट्रिक्स में यूज हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इनकी दिखा रहे हैं 93,363, बिल्कुल गलत है दोस्तों ये। फिटमेंट फैक्टर ऑफिसर्स का भी, ओआरस का, जेसीओस का pension पर 2.57 यूज हुआ है। तो दोस्तों ये यही गलत हो जाता है। जवान की इन्होंने दिखाई दोस्तों 4046। दोस्तों एक ये नायक की pension है।
इसका दिखा रहे हैं यहाँ पे 1.75। दोस्तों कोई फिटमेंट फैक्टर यूज नहीं हुआ है। OROP बनाने के लिए कैलेंडर ईयर लिया जाता है, जैसे OROP 1 के लिए 2013 का ईयर लिया है, OROP 2 के लिए 2018 का ईयर लिया है, यानी मैक्सिमम और मिनिमम एवरेज लेकर आपकी OROP 2 pension table बनाई जा रही है, एवरेज लेकर आपकी OROP 1 pension table बनाई गई है। तो दोस्तों फिटमेंट फैक्टर का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। अब दोस्तों इन्होंने 2.57 लिया, बिल्कुल ठीक है, 7170 का 2.57, 18427। आगे क्या लिखा है, अगर ऑफिसर्स को दिए गए लाभ के अनुसार जवानों की pension बढ़ाई जाती है तो आज कितनी pension होगी। दोस्तों अब इस लाइन का मतलब है कि जो ऑफिसर्स को pension मिली है, अगर वही pension जवान को भी दी जाए तो कितना दोस्तों यहां पे फायदा होगा। पहली बात तो दोस्तों यहीं पे गलत हो जाती है। फिर दोस्तों मैं आपको समझा रहा हूं, ये ऑफिसर्स और जवान का कंपैरिजन कर रहे हैं, यानी एक की क्वालिफाइंग सर्विस 29 साल से ऊपर है, 30 साल से ऊपर है, उसकी pension का कंपैरिजन एक जवान की pension के साथ हो रहा है, यानी एक 17 साल करके आ रहा है जवान या 18 साल करके आ रहा है, उसकी pension के साथ हो रहा है, एक ऑफिसर्स की pension के साथ। दोस्तों अगर आप इन चीजों को लेकर सरकार के पास जाते हो, वहीं आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी 100%। आपकी जो पे pension कम है, वाकई में जो उसमें गलतियां हैं उसे आप दिखाइए सरकार के सामने, तब आपकी बात सुनी जाएगी। आपको वेटेज नहीं दिया गया, आपकी pension टॉप अप स्केल से सेट नहीं करी गई, आपकी pension पहले से ही कम चलती आ रही है, इस टाइप की गलतियां ये आपको रखनी है सरकार के सामने। ये नहीं है कि ऑफिसर्स की ज़्यादा pension है, उनकी इतनी pension है, अगर हमारी इतनी हो जाए, ये सब बेकार की बातें हैं। दोस्तों ये सब इलिटरेट जो पर्सन है उनकी बातें हैं, कोई भी पढ़ा लिखा इंसान इस तरीके की बातें नहीं करेगा। मेरी प्रिंसिपल की जैसी pension क्यों नहीं है, मेरी ऑफिसर्स, साइंटिस्ट, इनकी जैसी पे और pension क्यों नहीं है, ये सब बेकार की बात है। कोई, कोई दोस्तों बात नहीं सुनी जाएगी। दोस्तों अब यहां पे दिखाया है 4046 का 2.28 और फिर 9225, यानी ये एक जवान की pension बताइए कि अगर ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग इनको pension दें एक जवान को, दोस्तों यहां पे बनती है नायक की 25,923 फिटमेंट फैक्टर लगा के। दोस्तों इनका कहना है कि 2.57 बदलकर 2.81 फिटमेंट फैक्टर कर दे जवान का, यानी एक नायक की pension अगर एक जवान की pension देखे तो 25,923। दोस्तों क्या ये पॉसिबल है कि एक जवान को 25,923 रुपए मिल जाए?
आप खुद ही सोचिए, एक सिपाही को नायक की pension पच्चीस हजार नौ सौ तेईस, और वो भी अगर हम एवरेज के अकॉर्डिंग देखें, क्या इतनी बनेगी? सिपाही नायक की pension पच्चीस हजार नौ सौ तेईस कभी भी नहीं बनेगी। कोई सा भी आप कैलेंडर वर्ष उठा के देख लीजिए, किसी कैलेंडर वर्ष में किसी सिपाही नायक की pension, इवन हवलदार की भी pension इतनी नहीं है दोस्तों, पच्चीस हजार कुछ। तो दोस्तों आप खुद ही देख लीजिए, एक सिपाही नायक की pension ये बता रहे हैं फिटमेंट फैक्टर के अनुसार पच्चीस हजार नौ सौ तेईस, बल्कि OROP बनाने के लिए एवरेज का इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों एवरेज में मैक्सिमम फायदा किसी को नहीं है, और सिपाही नायक की pension पच्चीस हजार नौ सौ तेईस कभी नहीं हो सकती। होगी तो दोस्तों वो जब सबके लिए फिटमेंट फैक्टर चेंज होगा या फिर जब आठवां पे कमीशन देखने को मिलेगा तब कुछ हो सकता है। तो दोस्तों जो भी इन्होंने कुछ बताया है ये सारा गलत है, इसके बेस पे कोई सुनवाई नहीं होगी गवर्नमेंट की तरफ से। ये बात आप लिख के ले लीजिए। सैनिक जवानों की मांगों को लेकर 20 फरवरी 2023 दिन सोमवार से जंतर मंतर दिल्ली पर परमानेंट अनिश्चितकालीन धरना लगाया जाएगा। बहुत अच्छी बात है दोस्तों,
और धरना स्टार्ट भी हो गया 20 फरवरी से।
लेकिन दोस्तों जो सही में जेन्युइन मांगे हैं वो सरकार तक पहुंचाएं, ना कि ऑफिसर्स के साथ कंपैरिजन करके। अगर आप ऑफिसर्स के साथ कंपैरिजन कर रहे हो पे pension का इस तरीके के आंकड़े दिखाकर, वो भी गलत, कुछ हासिल नहीं होगा। आपका धरना भी बेकार जाएगा, आपका टाइम भी खराब होगा। जो आपकी मांगे हैं सही मांगे, जिसमें गलतियां हैं पे pension पे, उसका धरना लगाइए, वो बताइए, ना कि इन चीजों को लेकर। तो दोस्तों ये जो कमेटी है साबका सैनिक संघर्ष कमेटी, इनके द्वारा दोस्तों ये कैलकुलेशन बताइए जो बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों बेटर है कि इन चीजों को आप सरकार के सामने ना रखें, नहीं तो दोस्तों और कुछ नहीं होगा, सिर्फ टाइम खराब होगा। एक और चीज दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा, आप किसी के कहने से आप धरना मत दीजिए, पहले आप अपनी pension जानिए कहां पर क्या गलती है। अगर मैं धरने पे जा रहा हूं तो दोस्तों मेरे हाथ में कागज होंगे, मैं तभी धरने पे जाऊंगा तब मुझे पता होगा कि कहां पर pension में गलतियां हैं। ये नहीं किसी दूसरे ने कह दिया कल 20 फरवरी है, कल जंतर मंतर पे आ जाना, धरना है, किस लिए? पे और pension को लेकर। ऐसा नहीं, पहले हमें खुद पता होना चाहिए कि गलतियां कहां पर है, क्या कैलकुलेशन हुई है, तब दोस्तों हम आगे फॉरवर्ड करेंगे गवर्नमेंट के पास। हम किसी के कहने पर बिल्कुल भी फॉलो कुछ नहीं करते हैं। मैं जहां तक मेरा सवाल है, पहले मैं खुद जानूंगा उस चीज़ को कि हाँ ये चीज़ गलत है, अपने पॉइंट बनाऊंगा और उन पॉइंट पे डिस्कस करूंगा, तब आगे फॉरवर्ड करूंगा। दोस्तों ये मैं आपको चीज़ समझाना चाहता था। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.